इस कहानी में एक अजीब सी चीज़ यह है कि लोग आपस में बात नहीं करते, क्योंकि जो भी आवाज़ निकालता है उसे खौफनाक शैतान मार डालता है। लेकिन ये शैतान कौन है और ये सब क्यों हो रहा है, ये सब हम इस कहानी में देखेंगे। तो इस मूवी की शुरुआत होती है एक तबाही की बात की दुनिया को दिखाने से, जहाँ कुछ ही लोग जिंदा बचे होते हैं। जंगल में हमें Azrael नाम की एक लड़की नजर आती है जो एक पौधे के फूल तोड़ रही होती है। जंगल की खामोशी में अचानक एक अजीब सी आवाज गजती है जो उसे खौफजदा करके रख देती है। इसी दौरान Azrael को अपना दोस्त नजर आया जो आग जलाकर बैठा होता है। Azrael फौरन उस आग को बुझा देती है और उसे चुप रहने का इशारा करती है, क्योंकि इस जंगल में हर छोटी सी आवाज मौत का एक सिग्नल होता है, क्योंकि यहाँ जो शैतान है वह आवाज सुनकर उसी तरफ जा सकता है और उस इंसान को मार सकता है। ये दोनों चुपचाप बैठकर वक्त गुजारते हैं। फिर Azrael अपने दोस्त को फूल से बनी एक चीज देती है जो उसने खुद बनाई थी, मगर अचानक इन दोनों को फिर से कोई आवाज सुनाई देती है जिससे वो अलर्ट हो गए। दोनों छुपने की कोशिश करते हैं लेकिन समझ जाते हैं कि जंगल में हमारे अलावा कोई और भी है। Azrael का दोस्त ये जानने के लिए आगे जाता है लेकिन फिर वापस नहीं आता। काफी देर हो गई थी। Azrael को एहसास होता है कि मेरे दोस्त किसी मुसीबत में है, इसलिए वो जल्दी से वहाँ से भाग निकलती है। वो काफी दूर तक भागती है। रास्ते में उसे एक आदमी मिला जो Azrael को पकड़ लेता है। उसी वक्त Azrael को एहसास हुआ कि उसके दोस्त को भी किसी ने पकड़ लिया है। दोनों को अलग अलग गाड़ियों में डाला गया और कहीं दूर ले जाया जाता है। Azrael गाड़ी से निकलने की कोशिश करती है लेकिन कामयाब नहीं हो पाती। फिर गाड़ियां अलग अलग हो जाती है और Azrael को अनजान जगह पर लाकर बांध दिया जाता है। वहाँ पे कुछ लोग पहले से ही मौजूद थे। एक लड़की भी थी जिसका नाम जोसेफिन होता है। वो चाकू से Azrael के पैर पर कट लगाकर उसे जख्मी छोड़ देती है जिससे उसका खून बहने लगता है। अब वो लोग कुछ दूर जाकर मंत्र पढ़ने लगते हैं। ये देखकर Azrael को समझ आ जाता है कि ये लोग किसी कल्ट का हिस्सा है, यानी जादू टोना करने वाला ग्रुप का हिस्सा, और ये लोग रिचुअल मैजिक कर रहे हैं और शैतान की पूजा करते हैं। तभी वहाँ पर Azrael को एक शैतान नजर आता है जिसका जिस्म ऐसा था कि जैसे वो जला हुआ हो। उसे देखकर Azrael अपनी जान बचाने के लिए अपने हाथ छुड़वाने की कोशिश करती है, जिसमें आखिरकार वो कामयाब भी हो जाती है। पर इससे पहले कि वो भागती, कल्ट का एक लड़का आकर Azrael को पकड़ लेता है और उसे फिर से बांधने की कोशिश करता है, लेकिन Azrael एक लकड़ी उठाकर उसके गले में घुसा देती है जिससे उसका खून बहने लगता है। तभी वह शैतान आकर उसके खून को चखने लगता है और लड़के को काट खाता है, जबकि Azrael अपनी जान बचाने के लिए भाग जाती है। लेकिन वहाँ के लोगों को पता चल जाता है कि Azrael फरार हो गई है और उनका एक आदमी मारा गया है। Azrael जंगल के रास्ते दूर निकल जाती है। वो एक नदी के पास पहुंची, अपने जख्म को साफ करती है और पैर वाले जख्म पर पट्टी बांधती है। मगर तभी उसने देखा कि मेरे पास वही जला हुआ शैतान आ रहा है, पर वो शोर नहीं करती, चुप रहती है और पास बनी केब यानी घर में चली जाती है छुपने के लिए। लेकिन वो शैतान उसे ढूंढते हुए वह भी चला जाता है। Azrael पूरी कोशिश करती है कि आवाज ना करे ताकि वो शैतान उसे महसूस ना कर सके। शैतान को भी उसके बारे में पता नहीं चल पाया और वो केब से चला जाता है।
इसके बाद Azrael बाहर निकली और अपने रास्ते पर आगे बढ़ने लगती है। वो एक छोटी बस्ती तक पहुंच जाती है जहां कुछ लोग उन शैतानों से बचकर रह रहे थे। उन्होंने यहाँ फेंस बांधे और कटीले तार लगाई हुई थी ताकि कोई अंदर ना आ सके। फेंस से बचते हुए छुपते छुपाते Azrael अंदर आ जाती है ताकि वो अपने दोस्त को ढूंढकर आजाद करवा सके, क्योंकि उसका दोस्त को यही लाया गया था। लेकिन फिर उसे वो फूल मिल जाता है जो उसने अपने दोस्त के लिए बनाकर दिया था। वो यहाँ था पर इसका दोस्त नहीं था, जिससे उसे समझ आ जाता है कि मेरा दोस्त मर चुका है। ये देखकर उसे बहुत गुस्सा आता है। तभी यहाँ जोसेफिन नाम की वो लड़की भी आ जाती है। वो एक बूढ़ी औरत को चेक करने जाती है जिसकी हालत बहुत खराब थी और ये औरत जोसेफिन की माँ थी। इसके बाद जोसेफिन यहाँ से एक चर्च में जाती है। चर्च में कल्ट के काफी सारे लोग इकट्ठा होते हैं और वो सब लोग शैतान की पूजा करने में मशरूफ थे। जोसेफिन जैसे अंदर आई सब लोग वहां से चले जाते हैं। यहाँ चर्च में एक औरत भी थी जो दरअसल यहाँ की सिस्टर थी और वो माँ बनने वाली थी। जोसेफिन सिस्टर से आकर मिलती है और जब सिस्टर को पता चला कि वो लड़की यानी Azrael से भाग गई है तो उसे काफी गुस्सा आया। वो जोसेफिन के मुंह पर थप्पड़ मार देती है और कहती है कि तुमसे इतना सा काम ना हो पाया। तभी हम देखते हैं कि Azrael इस जगह के नीचे छुपी हुई है, पर तभी एक औरत आकर उसे पकड़ लेती है। तब Azrael डरती नहीं बल्कि उस औरत का मुकाबला करती है और आखिर उस औरत को मार गिराती है। पर तब तक बाकी लोगों को भी पता चल चुका था कि वो Azrael नाम की लड़की यहाँ घुस आई है, तो सब लोग उसे पकड़ने के लिए एकदम अलर्ट हो जाते हैं क्योंकि कैसे भी करके वो लोग Azrael को पकड़ना चाहते हैं और उसे शैतान को देना चाहते हैं ताकि वो अपने मकसद में कामयाब हो सके, जो मकसद बहुत खतरनाक था। अब वो क्या चीज था इसका जवाब हमें आगे चलकर पता चलेगा। इसी वक्त Azrael को भी पता चल जाता है कि वो लोग उसे ढूंढ रहे हैं। वो खुद को बचाने के लिए वहां से भागती है, लेकिन उसका पाँव फेंस में फंस जाता है। वो किसी तरह अपने पाँव निकालती है और जंगल की तरफ भागती है। वो फिर से जंगल में काफी दूर निकल आई थी, रात भी हो गई थी तो वो थककर पत्थर के पास रुक जाती है। लेकिन पत्थर के पास ही एक शैतान भी बैठा होता है जो कि उस पर अटैक कर देता है। पर जैसे तैसे Azrael खुद को बचाती है, लेकिन उसे एहसास हो गया था कि यह एक नहीं बल्कि कई सारे शैतान हैं। वो अपनी जान बचाने के लिए यहाँ से भागने लगी और सड़क पर पहुंच जाती है, जहाँ उसे देखकर एक आदमी अपनी गाड़ी रोक लेता है। वो जब बाहर आया तो Azrael को चुप देखकर पूछता है कि आखिर तुम कौन हो और इतनी चुप क्यों हो, क्यों नहीं बोल रही हो। तब Azrael उसे भी चुप रहने का इशारा करके गाड़ी में जाकर बैठ जाती है और आदमी उसे लेकर यहाँ से निकल जाता है। गाड़ी में भी वो Azrael से पूछता है कि क्या तुम्हें भूख लगी है। Azrael चुप रहती है क्योंकि वो किसी से बात करना नहीं चाहती, चुप रहना चाहती है। अब ये आदमी इस जगह का नहीं था तो अनजाने में वो गाड़ी का म्यूजिक तेज आवाज में लगा देता है, जो आवाज कल्ट के लोगों ने भी सुन ली थी, जो कुछ दूर जाने पर सामने आकर खड़ा हो जाते हैं और उस आदमी को गोली मार देते हैं। इससे गाड़ी का बैलेंस बिगड़ने से एक्सीडेंट हो गया और वो एक पेड़ से जा टकराती है। आदमी मर गया लेकिन Azrael जिंदा बच जाती है और वहां से भागने लगती है। एक आदमी उसे पकड़ लेता है, भागने नहीं दे रहा था, रोकने की कोशिश कर रहा था लेकिन वो उससे लड़ती है। आदमी के पास गन थी जो छीनकर Azrael उसे शूट करके वहां से आगे बढ़ जाती है। काफी दूर आने पर वो अपने दोस्त को देखती है जो जिंदा होता है, लेकिन उसकी दोस्त या एक पिन से बंधा हुआ था और उसके साथ ऐसा कल्ट वालों ने किया। Azrael जब उसे छुड़ाने गई उसका पैर एक ट्रैप में फंस जाता है और वो पेड़ से उल्टा लटक जाती है।
इसी वक्त कल्ट का एक आदमी वहाँ आ जाता है जो उन दोनों को मारना चाहता था ताकि इन्हें शैतानों को दे सके। वो जब आगे बढ़ता है तो Azrael उसे पकड़कर गिरा देती है, जिससे आदमी जख्मी हो गया। जब उसका खून बहता है तो उसे सूंघकर शैतान यहाँ आ जाता है जो पहले उसका खून चाटता है, फिर आदमी को खा जाता है। फिर वो Azrael की दोस्त की तरफ बढ़ा, साथ ही Azrael को भी खाने की कोशिश करता है पेट पर चढ़ के, लेकिन Azrael किस तरह अपने आप को आजाद कर लेती है लेकिन अपने दोस्त को बचा नहीं पाती। शैतान उसे खा जाता है, जो देखकर Azrael वहां से भाग निकलती है, लेकिन अपने दोस्त की मौत का उसे बहुत दुख होता है। अब वो फैसला करती है कि वो कल्ट के लोगों से अपने दोस्त का बदला लेकर रहेगी, इसलिए वो वापस उस जगह जाती है जहाँ कल्ट के लोग रहते हैं और वहाँ पर आवाज निकालती है जो ये लोग अक्सर निकाला करते थे। इस वजह से कल्ट के लोग समझते हैं कि शायद उनका कोई साथी खतरे में है और वो सब लोग उसे बचाने के लिए जंगल में निकल पड़ते हैं। इसका फायदा उठाकर Azrael उस जगह पर घुस जाती है और वो चर्च के अंदर भी चली जाती है जहाँ वो सिस्टर रहती थी। Azrael के पास एक गन थी जिसे वो उसी सिस्टर के ऊपर तान देती है, लेकिन सिस्टर इशारा करती है कि वो प्रेग्नेंट है तो तुम मुझे मत मारो। लेकिन अब अचानक सिस्टर Azrael पर ही हमला कर देती है, जिससे वो थोड़ी सी जख्मी हो जाती है। तभी कल्ट के लोग आकर उसे पकड़कर अपने साथ ले जाते हैं और एक ताबूत में बंद कर देते हैं। ताबूत को मिट्टी से गाड़ कर उसे जिंदा ही दफना दिया जाता है। इस वजह से वो काफी डर जाती है। Azrael को लगता है कि वो अब वहाँ से नहीं निकल सकती, बुरी तरह यह फंस गई है, बाहर निकलने का कोई रास्ता भी नहीं था। लेकिन तब उसने देखा कि जहाँ वो बंद थी उसके साथ में एक सुरंग भी थी। वही मुसीबत की बात तो ये थी कि वह शैतान रहते थे। Azrael को और भी डर लगने लगता है, लेकिन फिर भी वो सुरंग के रास्ते निकलने की कोशिश करती है। यह काफी अंधेरा था, लालटेन लेकर वो आगे बढ़ने की कोशिश करती है, पर उससे पता चलता है कि यह रहने वाला शैतान ने उसे देख लिया है और वो उसके पीछे पड़ जाते हैं। इसलिए वो वापस भागकर उसी ताबूत में चली जाती है। पर तभी एक शैतान सीधा Azrael के ऊपर आ जाता है। वो उसके खून को चाटता तो है लेकिन उसे कुछ करता नहीं, छोड़ देता है, क्योंकि Azrael के हाथ पे उस प्रेग्नेंट सिस्टर की खून लगा हुआ था। इसलिए शैतान को ये लगा कि ये वो प्रेग्नेंट औरत है जो उनके बच्चों को जन्म देने वाली थी, इसीलिए कोई भी शैतान Azrael को कुछ भी नहीं करता और इस तरह उसकी जान बच जाती है। फिर कल के सभी लोग अपने अपने टेंट्स में वापस आ जाते हैं और Azrael भी उसी सुरंग के रास्ते एक टेंट से निकलकर बाहर आ जाती है, क्योंकि सुरंग का रास्ता एक टेंट से बाहर निकलता था, वहां से वो बाहर आ गई थी। अब हम सिस्टर को देखते हैं जो अभी तक चर्च में थी और अपने पेट के जख्म को साफ कर रही होती है, पर तभी यह जोसेफिन आती है जो उसकी मदद करती है। लेकिन तब उन्हें पता चलता है कि बाहर किसी टेंट में आग लग गई है, जो टेंट वो था जिसमें जोसेफिन की मॉम थी। देखते देखते ये आग दूसरे टेंट्स तक भी फैल जाती है, सारे के सारे टेंट्स जल जाते हैं। तब हमें पता चलता है कि ये आग और किसी ने नहीं बल्कि Azrael ने ही लगाई होती है। सभी लोग आग बुझाने की कोशिश में लग जाते हैं, जबकि Azrael यहाँ पर एक बंदूक उठाती है और लोगों को गोली मारना शुरू कर देती है। Azrael का गुस्सा अपनी आखिरी हद तक पहुंच गया था और वो किसी भी कीमत पर रुकने को तैयार ही नहीं थी। वो जोसेफिन को भी गोली मार देती है और काफी सारे लोगों को शूट करके मार देती है और एक ही बार में उसने एक आदमी का गर्दन तक काट दी थी। फिर वो यहाँ से चर्च में पहुंच जाती है जहाँ सिस्टर अकेली होती है। या आकर सिस्टर और Azrael के दरमियान लड़ाई शुरू हो जाती है। सिस्टर जो कि प्रेग्नेंट होती है, इसके बावजूद वो Azrael के ऊपर भारी पड़ती है। वो Azrael को मारने की कोशिश करती है, पर तभी सिस्टर की तबीयत खराब हो जाती है, यानी उसका बच्चा पैदा होने का वक्त आ जाता है।
अब जोसेफिन भी यहाँ गन लेकर आ जाती है क्योंकि वो मरी नहीं थी, बच गई थी। वो Azrael पर गोली चलाती है, लेकिन Azrael बच के किसी तरह छुप जाती है। पर अब Azrael जोसेफिन पर हमला कर देती है और इन दोनों की खतरनाक लड़ाई हो जाती है। फिर Azrael एक बड़ा सा चाकू उठाती है और जोसेफिन की गर्दन में घोंप देती है, जिससे जोसेफिन वही मर जाती है। फिर Azrael सिस्टर की तरफ बढ़ती है। सिस्टर ने अपने बच्चों को पैदा कर दिया होता है, लेकिन वो इससे बहुत ही ज्यादा खौफजदा हो गई थी। उसे बच्चे से डर लग रहा था। वो अब खुद एक चाकू उठाती है और अपना गला काट लेती है, जिससे उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। Azrael उस बच्चे को देखने के लिए आगे बढ़ती है। वो बच्चे को अपने हाथ में उठाती है। अब तभी वहाँ पर बहुत सारे शैतान आ जाते हैं। साथ ही हम इस बच्चे का चेहरा देखते हैं जो इंसानी बच्चा नहीं था, बल्कि किसी बकरी की तरह लग रहा था। बहुत ज्यादा भयंकर रूप था उसका। अब वो सारे शैतान Azrael के सामने आ जाते हैं, लेकिन उसे कुछ भी नहीं कहते क्योंकि उन्हें ये लगता है कि ये बच्चा उनका मसीहा है और Azrael इस मसीहा की माँ है। और इसी के साथ कहानी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया तो एक कमेंट लीव करके जाना, इससे हमें काफ़ी खुशी मिलेगी। तो मिलते हैं किसी और कहानी के साथ।